साथियों, बीते चार वर्षों की जो नींव हमने बनाई है, समाज में जो सकारात्मक परिवर्तन की एक मुहिम खड़ी की है, यह अभूतपूर्व है। यह आजादी के इतिहास में पहली बार है कि सरकार की ज्यादातर फ्लैगशिप योजनाओं में के केंद्र में हमारे देश की महिला है। स्वच्छ भारत अभियान का सबसे बड़ा लक्ष्य बहन बेटियों को सम्मान का अधिकार देने का है। उज्ज्वला योजना का सबसे बड़ा उद्देश्य माताओं बहनों को धुएं से मुक्ति दिलाने का है। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत गरीबों के लिए दिए जा रहे घरों की रजिस्ट्री महिलाओं के नाम पर होती है। करीब 90 लाख गरीब बहनें अपने घर की मालकिन बन चुकी है। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना की सबसे अधिक लाभार्थी यानी करीब करीब 75% महिलाएं ही उसकी अधिकारी बनी है। इससे महिलाओं में आर्थिक सशक्तिकरण की भावना और मजबूत हुई है। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान का लक्ष्य समाज में बेटियों के प्रति सोच को बदलने का है, जो सफलता के साथ आगे बढ़ रहा है। और इसके चलते हमारे यहां जो जेंडर इनइक्वालिटी थी, बेटों की संख्या ज्यादा थी, बेटियों की संख्या कम थी, आज इस प्रयत्न का परिणाम है कि धीरे-धीरे बेटियों की संख्या में भारी वृद्धि दर्ज की गई है। हरियाणा सबसे चिंताजनक स्थिति थी। भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने के बाद आज हरियाणा देश के अंदर नंबर एक पर पहुंचा है बेटियों की संख्या बढ़ाने के क्रम में। साथियों, महिला सशक्तिकरण के लिए सरकार की प्रतिबद्धता चौतरफा दिखती है। राजनीतिक जीवन हो, आर्थिक जीवन हो या फिर सामाजिक जीवन, महिलाओं के लिए ऐसे बहुत से काम हैं जो पहली बार इसी सरकार के दौरान हुए हैं। देश की कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी में दो महिलाएं वाली यह पहली सरकार है।
पहली बार देश में महिला फाइटर पायलट का कौशल इसी सरकार में देखा। नौसेना में पहली बार लेडी ऑफिसर विंग को हरी झंडी दे गई। देश में पहली बार anti trafficking bill Bharatiya Janata Party की सरकार की ही then है। नाबालिग से रेप जैसे जघन्य अपराध में फांसी तक की सजा का प्रावधान भारतीय जनता पार्टी की सरकार में पहली बार किया गया है। और आज अभी मैं केवड़िया से आ रहा हूं, स्टैच्यू ऑफ यूनिटी में वहां देश भर के डीजीपी का कॉन्फ्रेंस थी। मध्य प्रदेश में जब शिवराज जी की सरकार थी, बलात्कार की घटना के कुछ ही महीनों में न्यायालय का निर्णय हो चुका और करीब करीब 18 लोग ऐसी घटनाओं में 2-3 महीने के कालखंड में ही 18 लोगों को फांसी तक की सजा हो पाई है। यानी करीब करीब हर बड़ी योजना किसी न किसी तरीके से महिलाओं को सशक्त कर रही है। महिला जीवन के हर चक्र को ध्यान में रखते हुए सरकार द्वारा नई योजनाएं बनाई गई हैं, पुरानी योजनाओं को सुधारा गया है। बेटी के जन्म, उसके लालन पालन, उसके स्वास्थ्य, उसकी पढ़ाई लिखाई, उसके कैरियर, उसके सुरक्षित मातृत्व जैसे जीवन के हर मोड़ के लिए कोई न कोई योजना सरकार के द्वारा देश की नारी शक्ति को समर्पित हुई है। आज हम योजनाओं और कानूनों के माध्यम से महिला सशक्तिकरण की तरफ संपूर्णता के साथ आगे बढ़ रहे हैं। उससे एक विश्वास जगा है, हमारा रास्ता भी सही है, लक्ष्य भी तय है और हमारे इरादे भी नेक हैं। अब हमें इस रास्ते पर पूरी मजबूती, पूरी क्षमता से आगे बढ़ना है।